अगली खबर आ रही है कानपुर देहात से, जहां सरैया लालपुर थाना सिवली निवासी बलवंत सिंह पुत्र मुन्ना सिंह निवासी सरैया से पुलिस अभिरक्षा में पूछताछ इलाज दौरान बलवंत सिंह पुत्र मुन्ना सिंह निवासी ग्राम सरैया लालपुर थाना सिवली कानपुर देहात के मृतक होने की घटना की गंभीरता के दृष्टिगत जहां प्रकरण की उच्च स्तरीय जांच की जा रही है, वहीं जिलाधिकारी द्वारा दिनांक 14 दिसंबर 2022 को पीड़ित परिवार को 4 लाख की राहत राशि चेक के माध्यम से भी दी गई, जिसके उपरांत दिनांक 17 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री विवेकाधीन कोष से भी शासन द्वारा 10 लाख का चेक पीड़ित परिवार के सदस्यों को कैबिनेट मंत्री राकेश सचान व सांसद देवेंद्र सिंह भोले की उपस्थिति में दिया गया। इसके अलावा भी जिलाधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि प्रशासन हर संभव प्रयास कर रही है, जिस भी प्रकार से पीड़ित परिवार को आर्थिक सहायता दी जा सकती है इसके लिए तत्पर है। उन्होंने बताया कि मृतक की पत्नी को निराश्रित महिला पेंशन से लाभान्वित किया जा रहा है तथा पारिवारिक लाभ के अंतर्गत लाभान्वित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मृतक की पत्नी के दोनों बच्चों को भी 23 वर्ष का प्रतिमाह मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के अंतर्गत 2500 रुपए प्रति बच्चे को दिए जाने हेतु प्रक्रिया गतिमान है। उन्होंने बताया कि संबंधित परिवार की पात्रता के दृष्टिगत 1.5 बीघा भूमि संबंधित की मां को तथा 1.5 बीघा भूमि पत्नी के नाम पर पट्टा करने की कार्यवाही भी गतिमान है, जिसका लाभ शीघ्र संबंधित परिवार को दिया जाएगा। उन्होंने संबंधित परिवार के परिजनों को निष्पक्ष जांच कराए जाने का भी आश्वासन दिया है।
सभी लोग जान नहीं, ऐसा देखिए, ऐसी बात नहीं है।
तो पूरा परिवार व्यापारी से कोई रह ही नहीं पाएगा।
मैं यहाँ पे आई थी जनपद में तो व्यापार बंधु की बैठक नहीं होती थी। व्यापारियों के लिए बैठक मैंने शुरू कराई।
हम्म।
इकलौता एक गन लाइसेंस मैंने इशू किया, वो व्यापारी के ही नाम इशू किया। ऐसा नहीं है, व्यापारियों की सुरक्षा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है।
सब लड़का व्यापारी, भाई व्यापारी, भतीज व्यापारी, सब कैसे कैसे हम लोग जिएंगे बताओ जब हम लोग।
नहीं, बिल्कुल चाहिए यार, ऐसे कैसे है।
हमें तो कुछ हमें तो साहब मालूम ना, हम 5 साल से बाजार नहीं, 5 साल से बाजार नहीं गए। मैं तो मालूम ना कौन गाड़ी कितना लोन कितना का घर गाड़ी चली नहीं है भाई।
खेती वेती करते थे, काम सबका वही देखते हैं।
लोन वाले तो भाई पैसा दे नहीं गाड़ी बेच के।
सर फोन आपके पास है।
अब देखिए, जो सरैया लालपुर का जो इंसिडेंट है जिसमें बलवंत सिंह की मृत्यु हुई है, उसमें परिवार की आर्थिक सहायता के लिए जो मृतक की जो वाइफ है उनको 14 दिसंबर को 4 लाख रुपए का चेक दिया गया था और उसी क्रम में आज दिनांक 17 दिसंबर को शासन द्वारा मुख्यमंत्री विवेकाधीन कोष से 10 लाख रुपए और अतिरिक्त दिए गए हैं, जिसका चेक आज गांव में माननीय कैबिनेट मंत्री श्री राकेश सचान और माननीय सांसद श्री देवेंद्र सिंह भोले की उपस्थिति में जो पीड़ित परिवार है उनको दिया गया है। साथ ही प्रशासन जो भी हर संभव प्रयास है ताकि जो पीड़ित परिवार है उनको जो भी आर्थिक सहायता मिल सकती है वो देने के लिए तत्पर है। इस क्रम में जो निराश्रित महिला पेंशन है उसके तहत उनकी वाइफ को कवर करा जा रहा है। साथ ही पारिवारिक लाभ के तहत जो धनराशि देय होती है वो दी जा रही है। मृतक के जो परिवार है उनके जो 2 बच्चे हैं उनके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी की जो बाल सेवा योजना है उसके तहत प्रत्येक माह एक अमाउंट है, लगभग 2,500 रुपये है प्रति बच्चे को जो दिया जाता है, जो कि 23 साल की उम्र तक उनको प्रति माह उनके अकाउंट में धनराशि दी जाएगी बच्चों को, जिसमें ये शर्त है कि क्लास 1 से उनको पढ़ाई करनी पड़ेगी, which is a good शर्त क्योंकि वो पढ़ाई करेंगे। साथ ही जो परिवार है उनके द्वारा भूमि की मांग करी गई थी पट्टे की, तो उनके पास जो एग्जिस्टिंग ज़मीन है और उसकी पात्रता को देखते हुए पूर्व में भी मैंने बताया था, लगभग 1.5 बीघा ज़मीन माँ और 1.5 बीघा ज़मीन पत्नी के नाम पे पट्टा करने की जो कार्रवाई है वो गतिमान है और जैसे ही हो जाता है मैं आगे भी और सूचित करूँगी। धन्यवाद।
देखिए, बड़ी दुखद घटना है और माननीय मुख्यमंत्री जी लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं और अभी जिस तरह से कार्रवाई होनी चाहिए उस तरह से अभी कार्रवाई नहीं हुई है। सांसद जी ने भी लगातार प्रयास किया, क्योंकि हम लोग इन्वेस्टर समिट के माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर एक हफ्ते के लिए बाहर दुबई UAE में हम लोग थे। आज रात में ही हम लोग लौटे हैं, तो आज बात हुई तो यहाँ पर मुख्यमंत्री जी की तरफ से 10 लाख रुपए परिजनों को दिया गया, 4 लाख रुपए पहले हमारे जिलाधिकारी के द्वारा यहाँ परिजन को दिया गया है। एक नौकरी का आश्वासन दिया गया है उनको कि आंगनबाड़ी में जिलाधिकारी महोदय कराएंगी और बच्चों के लिए भी 2 नाबालिग जो बच्चे हैं 2,500-2,500 रुपये प्रति महीने 23 साल तक उनको भी बाल सेवा योजना के तहत जो मुख्यमंत्री जी द्वारा चलाई गई उससे भी इन परिजन को मिलेगा। और जमीन के लिए भी अभी यहाँ पर तय किया गया है पारिवारिक लाभ भी 30,000 रुपये और जमीन का भी पट्टा और परिजन को मिलेगा, विधवा पेंशन भी पूर्व मिलेगा।
विधवा पेंशन।
हर तरह से सरकार दुखी परिजनों के साथ है और सख्त से सख्त कार्रवाई होगी जो लोग दोषी हैं, भले वो पुलिस के लोग हैं। और मुख्यमंत्री जी चूंकि बहुत ही सख्त हैं इस मामले में, लगातार वो मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं। कल भी हम लोगों की चर्चा इस संबंध में हुई थी और आज भी अधिकारी के द्वारा कार्रवाई होगी, इसमें कोई लापरवाही नहीं होगी। यही और बाकी इतनी दुखद घटना है, सभी लोग इस घटना से दुखी हैं कि नौजवान एक जो हम लोगों के बीच का था, थोड़ी सी लापरवाही से और वो चला गया।